नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल बैंकिंग बंधू पर दोस्तों आज हम आपके लिए एक बहुत ही इंपोर्टन टॉपिक लेके आए हैं Corporate Salary Package CSP Account State Bank of India ओफर कर रही है Corporate Salary Package Accounts यानि अगर आप Salaried हैं कहीं पे नौकरी कर रहे हैं तो Normal Account ना खुलवा के आप State Bank of India में खुलवा सकते हैं अपना Corporate Salary Package Account क्योंकि ये Account आपको देता है बहुत ही सारे Benefits, Free Insurance दे रहा है आपको Zero Balance Account है दोस्तो Zero Balance Account अप कहीं भी किसी भी बैंक में नहीं खुलता लेकिन अगर आप State Bank of India में Corporate Salary Package Account खुलवाएंगे तो आपको ये सर्विस भी मिलेगी कि आप Zero Balance भी रख सकते हैं अपने खाते में और कोई Penalty नहीं लगेगी दोस्तो वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चानल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए क्योंकि आपके लिए हम ऐसी ही important वीडियो जो आपको आर्थिक फायदा दें financial decision लेने में मदद करें ऐसी वीडियो हम रोज आपके लिए लेके आते हैं आएए हम benefits जानते हैं इस corporate salary package के अपने वीडियो में सबसे पहले हम जानते हैं कि यह जो corporate salary package का account है यह कौन खुलवा सकता है कौन eligible है CSP account के लिए तो दोस्तो अगर आप employ हैं किसी corporate institution के जैसे service organizations होती है service organization जानी जो service provide करे hospitals, schools, hotels, transport corporations ऐसी जितनी भी organizations हैं अगर आप वहां पर नौकरी करते हैं, salaried हैं तो यानि आप इस category के अंडर आते हैं corporate salary package account आप State bank of India में जा सकते हैं और अपना खाता खुलवा सकते हैं अगर आपका कोई normal खाता खुला हुआ है State bank ने saving account नौर्मल वाला खुला हुआ है तो आप उसे convert भी करवा सकते हैं अपना employer का जो proof है कि आप यहां पर काम करते हैं आप अपनी salary slip और identity card दिखा कर अपना account convert करवा सकते हैं CSP में सबसे पहले देखते हैं कि इसके variants क्या क्यों होते है variants याने कितने type क्यों होते हैं तो जो type है जो CSP accounts का दोस्तों यह CSP है CSP accounts के जो type है वो depend करता है कि आपकी net monthly salary कितनी है अगर आपकी net monthly salary जो है वो एक लाग से उपर है अगर एक लाग से उपर है तो आपको platinum category मिलेगी 50,000 से एक लाग के बीच है अगर तो diamond category 25,000 से 50,000 अगर आपकी net monthly salary है तो आपको gold category मिलेगी और 10,000 से 25,000 के बीच है तो silver category यह categories में इसलिए divide किया गया है जो salary package account है क्योंकि इन categories पर depend करता है कि आपको कौन से तरीके का ATM या debit card मिलेगा ATM debit cards भी बहुत तरेके होते हैं जिसमें free transaction वगेरा ऐसी facility आपको मिलती है तो इस पर depend करेगा कि आपको कौन सा debit card या ATM card मिलेगा कितना insurance cover आपको मिलेगा या जो state bank of India के loyalty program होते हैं उसमें आपको क्या-क्या फायदे मिलेंगे जितना अच्छा आपका variant होगा उतनी अच्छी आपको facility offer करेगा state bank of India सबसे पहले देखते हैं आपके employer को क्या-क्या फायदे हैं employer वो होते हैं जिसके आप नौकरी कर रहे हैं तो उसको क्या-क्या फायदा है सबसे पहले hazel free account opening process hazel free account opening process का मतलब यह है कि account खोलने में आपको कोई दिक्त नहीं आएगी आप अगर चाहें तो state bank अपने किसी employee को भी आपके घर भेज सकता है account खोलने के लिए या फिर आप online खोल सकते हैं या offline branch विजट करके भी अपना account खोल सकते हैं बिना किसी तकलीफ के दूसरा convenient way to manage salaries corporate internet banking है state bank of India की जो की बहुत अच्छी है आप उसके थूँ अपनी salaries को process कर सकते है manage कर सकते हैं एक organization में या एक company में आपको पता होगा काफी सारे employees work करते हैं तो उन सारे employees की salary manage आप कर सकते हैं corporate internet banking के थूँ next है यह online facility जैसे कि आपको बता है corporate internet banking online facility है जिसके थूँ आप paper work जो है उसको कम कर सकते हैं क्योंकि आप bank जाएंगे एक एक का form भरेंगे उसमें बहुत paper भी वेस्ट होगा और आपका time भी waste होगा तो state bank of India आपको offer करते है corporate internet banking जिसे use करके आप बहुत ही कम time में बहुत जादा काम कर सकते हैं last है zero charge for salary disbursement आपको पता होगा कि आप किसी भी bank में अगर जाते हैं अपने employees की salary credit करवाने तो वो bank आपसे कुछ ना कुछ charge करता है लेकिन state bank of India ऐसा bank है जो इस काम के आपके zero वो पैसे लेता है कोई charge नहीं है nil charges सबके account में time से salary पहुत जाएगी without any charges अब बहुत important चीज employee का क्या फाइदा है अगर वो state bank of India में अपना खाता खुलवाता है corporate salary package वाला खाता तो उसके लिए क्या क्या benefits हैं दोस्तो unlimited benefits हैं जैसे की zero balance account आज के time पे किसी भी bank में अगर आपके खाते में balance नहीं है तो आपके उपर कुछ ना कुछ penalty जरूर लगेगी लेकिन state bank of India में अगर आपका CSP यानि corporate salary package account है तो zero balance आपके लिए allowed है free unlimited transaction across ATM अगर आप ATM पे transactions करते हैं तो किसी भी ATM पे transaction limited होते हैं आप एक महिने में 5 या 6 या 10 transactions ही कर सकते हैं लेकिन अगर आपका CSP account है तो आपके लिए unlimited transactions है state bank of India में also आपको state bank of India का credit card यह complimentary आपको मिलता है state bank of India का credit card भी आपको साथ में मिलेगा जब आप CSP account खोलेंगे फिर आपको क्या मिल रहा है personal accidental insurance यह बिना किसी premium के state bank of India आपको दे रहा है accidental insurance अगर किसी भी accident में आपकी death हो जाती है तो जो भी आपका nominee होगा उसे bank 20 lakhs 20 लाक रुपे देगी फिर अगर एयर accident में आपकी death होती है एयर accident यानि plane crash या कोई भी ऐसा incident जो की एयर में हुआ हो land में नहीं एयर में हुआ हो उसमें आपकी अगर death हो जाती है तो bank आपके nominee को 30 लाक 30 लाक रुपीज देगा यह सारे जो facilities हैं यह complimentary bank इसका आपसे कोई चार्ज नहीं लेगा फिर देखते हैं जितनी भी loan facilities express credit home loan car loan education loan express credit जो है वो personal loan state bank of India का express का मतलब है तुरंत आपके खाते में आ जाना तो जो भी loan products है bank के उसमें आपको कहीं ना कहीं rate of interest में concession मिलेगा वो concession कितना भी हो सकता है डिपेंड करते हैं उस टाइम पर क्या offer चल रहा है लेकिन अगर आपका CSP account है तो आपको कुछ ना कुछ concession rate of interest में जरूर मिलेगा अगर आफ state bank of India में locker खुलवाना जाते हैं तो जो annual locker rent है उसमें 25% तक कि आपको छूट मिलेगी जो locker खुलवाया है अगर आपने जितना भी आपका annual payment जाता हो उसमें 25% तक कि आपको छूट मिलेगी इसके अलावा आपको free में auto sweep facility यह है state bank की कि अगर आपके account में saving account जो है उसमें एक particular limit से पैसा जादा होता है तो वो automatically FD बन जाती है और FD पे आपको पता ही होगा कि saving खाते से जादा जो ब्याज है वो आपको fixed deposit पे मिलता है तो वो automatic आपकी FD बन जाएगे आपको जादा rate of interest मिलेगा इसके लिए आपको यह नहीं सोचना कि अगर FD बन गई है तो वो तुड़वाने के लिए आपको bank जाना पड़ेगा नहीं दोस्तों ऐसा बिलकुल भी इस फॉर्म में शेयर अपने रखते हैं यह वाली फैसिलिटी भी free of course देता है आपको state bank of India अगर आपका corporate salary package में account है free issuance of draft आपको बता होगा अगर आप कोई भी draft बनवाते हैं किसी भी bank से तो आपकी commission पर होती है bank आपसे commission लेता है या फिर कोई और facility जैसे sms की facility है neft rdgs इस सब में bank आपसे कुछ ना को charges लेता है लेकिन अगर आपका csp account है तो bank आपसे zero charges लेगा आपके कोई charges नहीं लंगेंगे जो सबसे अच्छी एक और बात है वो है overdraft facility overdraft का मतलब है आप अपने खाते में खाते में जो balance है उससे ज्यादा पैसे निकाल सकते हैं कितना ज्यादा निकाल सकते हैं दो महिने की net salary जितनी भी है आपकी उतना ज्यादा पैसा आप निकाल सकते हैं अपने account से Earned points on various transactions State bank of India में आप जितने online transactions ज्यादा करेंगे उतने loyalty program कहते हैं जितने आप online transaction करेंगे ATM के दुरू transaction करेंगे तो आपके points बढ़ते जाते हैं जिसे हम SBI rewards कहते हैं यह बहुत सारे जब points आपके खटे हो जाते हैं तो आप इनको use कर सकते हैं किस चीज में आप State bank of India की website से काफी सारी चीज़ें वो खरीद सकते हैं mobile phone DTH recharge वगेरा बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे available हैं जिनमें आप यह points यूज कर सकते हैं उसके अलावा debit card और योनों पे आपको बहुत सारी facilities बहुत सारे offer मिलेंगे offer जैसे कि आपने देखा होगा credit card और debit card पे आते रहते हैं Amazon flip card जितनी भी online merchant banking वाली sites हैं उन पे ऐसे offer आते रहते हैं तो अगर आपका CSP account है तो आपको जादा offer मिलेंगे जादा छूट मिलेगी दोस्तों अगर कोई भी आपको related इस यह numbers देख लीजे अगर आपको mail करना है तो आप mail भी कर सकते citu at the rate sbi.co.in आपकी queries जल से जल सॉल्व होंगी और आपको आपकी समस्या का समधान दिया जाएगा दोस्तों उमीद करते हैं आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी होगी knowledgeable लगी होगी अगर आपका थाता normal है आप कहीं salaried है तो जरूर अपना account change करवाके CSP में convert करा लीजे हमारी वीडियो को जरूर लाइक कीजे चैनल को subscribe कीजे और अपने दोस्तों के साथ भी ये share कीजे ताकि वो भी इसका फायदा उठा सकें घर रहे सुरक्षित रहे थांक यू